hello friends, आज हम करवा चौथ की थाली बनाएंगे। Acrylic colour, talcum powder, ये थ्री डी आउटलाइनर और कुछ डेकोरेटिव मटेरियल। इसके लिए हमें एक थाली चाहिए होगी, चाहे घर से ओढ़ ले लीजिए। मैं छोटी थाली पे बना रही हूँ, आप बड़ी प्रॉपर बनाइएगा थाली। ये टेलकम पाउडर और acrylic red colour mix कर लिया मैंने। इसको हम जो थाली बनानी है उस पर स्पॉन्ज की हेल्प से डैब डैब करेंगे। ध्यान रखेंगे कि कुछ पोर्शन छूटे ना। टेलकम पाउडर से वो कलर प्रॉपरली स्टिक होता है थाली पे। और बिल्कुल याद रखेंगे कि बिल्कुल जब थाली कंप्लीट हो जाए वार्निश मस्ट है। अब हम इस थाली को कलर करने के बाद ड्राई करने के लिए रख देंगे। ये हमारी थाली ड्राई होगी। अब इसके अंदर हमने सर्कल्स बनाने हैं कुछ, तो या तो हम मंडाला करके सिंपल डिज़ाइन बना दें और या हम स्मॉल सर्कल्स एक के अंदर एक बना के सर्कल वाला पैटर्न बनाएंगे। उसके लिए थ्री डी आउटलाइनर से मैं कहीं कहीं पॉइंट लगा लूँगी, क्योंकि अगर इस थाली पे हमने पेंसिल चलाई तो कलर हमारा स्क्रैच हो सकता है ना, पील हो जाएगा वहाँ से। इस तरह हम दो तीन ये छोटी थाली देखो निकालनी भी ऐसे है, खिसकानी नहीं है। अब ऐसे हम पेपर पे दो तीन सर्कल काट लेंगे। ये मेरे पास पड़ा हुआ था, इस पे भी हम ऐसे डॉट डॉट लगा लेंगे और लास्ट में वो डॉट्स को हम ज्वाइन करेंगे तो सर्कल बन जाएगा। ये मैंने तीन सर्कल ड्रॉ कर लिए, तीन डिफरेंट साइज से, और इनको अब सर्कल को हम ज्वाइन करते जाएंगे थ्री डी आउटलाइनर की हेल्प से। और अगर आपकी नोज़ल ब्लॉक होती है तो हम वायर डाल के क्लीन भी कर लेंगे। ये देखिए अब ये मैंने सर्कल बना लिए। आप multi colour three D outliner भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे रेड, ग्रीन, वाइट है ना। मैं यहाँ पे white and golden outliner use करूँगी। ये फैब्रिक ग्लू की हेल्प से हम यहाँ मिरर नहीं, लेकिन मिरर वाला लुक देंगे। ये प्लास्टिक वाले एक मिरर जैसे सर्कल्स आते हैं जो दुपट्टों पे भी लगे होते हैं, कपड़ों पे भी। इसे पेस्ट करेंगे फैब्रिक ग्लू से, इसके आसपास गोल्डन आउटलाइनर से लाइन बनाएंगे। इसी तरह आउटर सर्कल पे ऐसे ही प्लास्टिक के हमने ये मिरर जो है प्लेस कर लिए। ये गोल्डन आउटलाइनर से अब हम लाइंस वाला सेंटर वाला अपना डिज़ाइन डेवलप करेंगे। जैसे मेहंदी का कोन चलाते हैं ना, उसी तरह जो भी डिज़ाइन आपके माइंड में आए आप बनाते जाइए। ये मैं ऐसे छोटे छोटे डिज़ाइन बनाती जाऊंगी। ये इंटरनल सर्कल कंप्लीट हो गया। जो वाइट बाहर हम जो मिरर लगाया उस पर हम वाइट डॉट्स करेंगे। अगर आप कोई भी ऊंची चीज़ लगाते हैं तो आप ध्यान रखिए आपका लोटा या ग्लास बैलेंस नहीं होगा। ये बिल्कुल फ्लैट फ्लैट है, जैसे सितारे होते थे गोल्डन वैसा ही है। ये इसके आसपास वाइट डॉट्स डाल दिए मैंने।
ये अब किनारे सी बना रहे हैं सर्कल पे, ऐसे ही कहीं कहीं हम वाइट आउटलाइनर यूज़ करेंगे, कहीं गोल्डन करेंगे। ये अंदर साथ साथ डिज़ाइन बना लिया। अब मेहंदी में भी हाथ पे मेहंदी ऐसे ही हम लोग डेवलप करते हैं ना, बस फ़ोन चलाना आना चाहिए हमें। ये वाइट पर्ल ले लिए, हाफ कट पर्ल्स हैं, ये हम खड़े किनारे पर लगाएंगे जो कि ग्लास या लोटे किसी को डिस्टर्ब नहीं करेगा, है ना। अगर आप बड़ी थाली बनाते हैं तो भी आप आउटर किनारों पर ही लगाइए। इसके बीच में अब हम थोड़े से ग्रीन स्टोन भी लगाएंगे। ये देखिए वाइट जो है पर्ल लगाते ही एकदम थाली में ग्रेस आ गई है। आप चाहें तो एक आधा सर्कल प्लेन छोड़ सकते हैं और कंप्लीट होने पे फ्रेंड्स वार्निश मस्ट है, है ना। उसके बाद आप गीला कपड़ा भी मारेंगे तो कहीं कुछ कलर नहीं उतरेगा। ये ग्रीन स्टोन लगा दिया हमने, थ्री डी आउटलाइनर से बड़ा सा डॉट डाला, फिर बीच में स्टोन जैसे ही प्लेस करेंगे रिंग आ जाएगा। ये हमारी thali complete. Thank you friends.